नमस्कार, News1India में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं धर्मराज सिंह। Maharashtra में कोरोना संक्रमण के 7,243 नए मामले सामने आने के बाद संक्रमितों की कुल संख्या इकसठ लाख बहत्तर हजार छह सौ पैंतालीस हो गई है। इसके अलावा एक सौ छियानवे और मरीजों की मौत के बाद मृतकों की कुल संख्या 1,26,220 तक पहुंच गई है। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी ने बताया कि लगभग 10,978 लोगों को संक्रमण मुक्त होने के बाद छुट्टी दी गई है, जिसके बाद ठीक हो चुके लोगों की संख्या उनसठ लाख अड़तीस हजार सात सौ चौंतीस हो गई है। इसके अलावा संक्रमण दर छियानवे दशमलव दो एक फीसदी जबकि मृत्यु दर दो दशमलव शून्य चार प्रतिशत है। कांग्रेस के तीन अहम नेताओं ने एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार से मुलाकात की है। इन नेताओं ने पवार से आधे घंटे तक चर्चा की। सूत्रों ने बताया कि इस दौरान शरद पवार ने नेताओं से सीधे सवाल पूछा कि क्या आप वाकई चुनाव अकेले लड़ने जा रहे हैं। कांग्रेस प्रभारी एच के पाटिल, राजस्व मंत्री बाला साहब थोरात और लोक निर्माण मंत्री अशोक चौहान ने कल सिल्वर ओक में शरद पवार से मुलाकात की। बैठक में ओबीसी के आरक्षण पर चर्चा हुई। इसके बाद राज्य सरकार के शासन और तीनों पक्षों के बीच विवाद पर बात हुई है। Maharashtra कांग्रेस के नेताओं ने राष्ट्रवादी कांग्रेस के अध्यक्ष शरद पवार से मिले, लेकिन इस मीटिंग में Maharashtra कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले को नहीं बुलाया गया। इस पर पटोले ने कहा है, काम कर रहा हूं, अगर काम करते हुए किसी को गुस्सा आ रहा है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। ये नाना पटोले का बयान है।
अरे भाई गुस्से की बात नहीं ना, मैंने कोई मेरा कोई आ, कोई न्योता नहीं था मेरे को पवार साहब का कि नाना को भी साथ में आना है, या मैं, मेरे को पता भी नहीं कि नेता लोग गए। तो जब मुझे पता चला तो मैंने उनको पूछा कि क्या है, तो उन्होंने कहा कि ओबीसी आरक्षण के बारे में उनके साथ हम मीटिंग करने गए थे और उसी बारे में चर्चा हुई। तो मेरा गुस्सा कुछ नहीं है, मेरा व्यक्तिगत किसी के साथ गुस्सा नहीं होता। मैं मेरे पार्टी का काम कर रहा हूँ और मेरे पार्टी का काम करते समय किसी को गुस्सा होता हो तो मुझे कोई तकलीफ नहीं। अरे भाई।
को लेकर नाना पटोले से सवाल पूछा गया था तो उन्होंने कहा कि इस मामले में उनको कोई जानकारी नहीं थी और ये मैट जो बैठक थी वो ओबीसी आरक्षण को लेकर थी। कांग्रेस नेताओं ने शरद पवार से मुलाकात की थी और इसी मुलाकात को लेकर नाना पटोले से सवाल पूछा गया था कि आप आखिरकार उस बैठक में क्यों नहीं मौजूद थे। Maharashtra के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। अनिल देशमुख पर लगातार ईडी की तरफ से कार्रवाई की जा रही है। अनिल देशमुख के वकील एडवोकेट कमलेश घुमरे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा कि ईडी के पास मामले में जो डॉक्यूमेंट है वो पब्लिक डॉक्यूमेंट है, वो सभी के लिए उपलब्ध होने की मांग की है। अनिल देशमुख के वकील ने आज Mumbai में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें ईडी के जांच को लेकर उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा ईडी के पास जो भी डॉक्यूमेंट हैं और जिन डॉक्यूमेंट्स को लेकर ईडी बात कर रही है वो तमाम डॉक्यूमेंट्स पब्लिक डोमेन में हैं और सभी के पास वो डॉक्यूमेंट उपलब्ध हैं, इसलिए कोई नई चीज या कोई नया डॉक्यूमेंट ईडी के पास नहीं है।
ईडी का जो एंटायर प्रोसेस है that is a very opaque uh, investigation. Unlike as um, um, a fair process of investigation, these are all public documents. ये लोगों को मालूम होना चाहिए कि जिसके खिलाफ जो चार्ज um, लगाया गया है, अनलेस वो आप उसको बताएँगे नहीं, how can he prepare. अगर um, uh, समझिए ऋषिकेश को अगर पूछा गया कि आप 2012 में आपने ये ऐसे ऐसे किया था, आपके अकाउंट में ये ऐसे ऐसे आए, person is not a super computer कि उसको सब।
रायगढ़ में बीजेपी नेता प्रवीण दरेकर ने मानगांव में विले भागड़ एमएसडीसी परियोजना से प्रभावित स्थानीय भूमिपुत्रों की भूख हड़ताल का दौरा किया और मानगांव में भूमिपुत्रों की समस्याओं के बारे में जाना। मौके पर विपक्ष के नेता प्रवीण दरेकर ने कहा कि बीजेपी भूमिपुत्र के साथ मजबूती के साथ खड़ी है।
अडानी समूह ने Mumbai इंटरनेशनल एयरपोर्ट की कमान जीवीके ग्रुप से अब अपने हाथों में ले ली है। इसकी घोषणा खुद अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी ने की है। इस सौदे के बाद Mumbai के छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे में अडानी समूह की चौहत्तर प्रतिशत हिस्सेदारी रहेगी। इसमें से पचास दशमलव पांच प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण जीवीके समूह से और शेष तेईस दशमलव पांच प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण अल्पांश भागीदार एक्सपोर्टर्स कंपनी साउथ अफ्रीका और बिडवेस्ट ग्रुप से किया जाएगा। गौतम अडानी ने कहा कि हमें विश्वस्तरीय Mumbai इंटरनेशनल एयरपोर्ट का प्रबंधन संभालते हुए खुशी हो रही है। Mumbai में ईंधन की कीमतों में बढ़ोतरी और महंगाई की दोहरी मार झेल रहे Mumbai वासियों को अब एक और झटका लगेगा। आज आधी रात से सीएनजी और पाइप गैस के दाम बढ़ जाएंगे। गैस से सीएनजी गैस के दाम बढ़ाए गए हैं। सीएनजी की कीमत में दो रुपये अंठावन पैसे प्रति किलो और घरेलू गैस की कीमत में पचपन पैसे प्रति यूनिट की बढ़ोतरी की गई है। बीएमसी ने फैसला किया है कि अगर आपने वैक्सीन के दोनों डोज ले ली है तो Mumbai में प्रवेश करने के लिए आपको आरटीपीसीआर रिपोर्ट दिखाने की जरूरत नहीं होगी। देश में कोरोना के मामलों में कमी आ रही है, दूसरी तरफ वैक्सीनेशन की रफ्तार तेज हो रही है। कम हो रहे संक्रमण के मामलों के बाद भले यात्रा की इजाजत मिल गई हो, लेकिन कोरोना के आरटीपीसीआर रिपोर्ट को यात्रा के लिए महत्वपूर्ण किया गया था और अब धीरे-धीरे सरकार अपने नियम भी सरल कर रही है। Maharashtra सरकार के ने 12 मई को यह फैसला लिया था कि अगर किसी भी राज्य से कोई यात्री Mumbai में प्रवेश करता है तो उसे अपने साथ आरटीपीसीआर रिपोर्ट लानी होगी। कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव होने के बाद ही उसे शहर में प्रवेश की इजाजत दी जाएगी। रायगढ़ के अलीबाग जिला सामान्य अस्पताल स्थित कोविड केयर सेंटर में इलाज करा रहे एक मरीज ने आधी रात को अचानक सेलाइन स्टैंड से एक डॉक्टर पर हमला किया। इस हमले में डॉक्टर स्वप्नदीप थेले की बाईं आंख पर गंभीर चोट आई है। मरीज के खिलाफ अलीबाग थाने में मामला दर्ज करवाया गया है। Mumbai से सटे कल्याण इलाके के उद्योगपति और शिवसेना के नेता के खिलाफ हाल ही में पैंतीस हजार रुपए की बिजली चोरी का मामला एमएसईडीसीएल ने दर्ज करवाया है। दरअसल कंपनी के अधिकारियों को इस साल मार्च में बिजली चोरी का पता चला, जो संजय गायकवाड़ नाम के शिवसेना नेता के कल्याण स्थित कोल सेवाड़ी स्थित कंस्ट्रक्शन साइट की बताई जा रही है, जिसके बाद संजय गायकवाड़ को चौंतीस हजार आठ सौ चालीस रुपए का बिल भेजा गया था। उन्हें कहा गया था कि पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना भी जल्द से जल्द भरे। गायकवाड़ ने जब बिल और जुर्माने की रकम को तीन महीने के भीतर नहीं जमा किया, तब Maharashtra state electricity distribution company limited के अधिकारियों ने गायकवाड़ पर शिकायत दर्ज करवाई है।
मार्च 2021 में मैंने कोकण परिक्षेत्र के सभी भरारी पथकों को निर्देश दिया था कि सभी कंस्ट्रक्शन साइट को चेक किया जाए। इसी क्रम में कल्याण सर्किल वन के फ्लाइंग स्क्वाड ने कल्याण स्थित तीस गाँव में एक कंस्ट्रक्शन साइट को चेक किया था, जहाँ पर यह पाया गया कि मीटर बाईपास करके डायरेक्ट बिजली चोरी की जा रही है।
Mumbai के वर्ली में बीजेपी नेता पंकजा मुंडे के कार्यालय में मंगलवार को एक जनसभा का आयोजन किया गया था। आरोप है कि इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का जमकर उल्लंघन किया गया। घटना का वीडियो सामने आने के बाद अब पुलिस ने इस मामले में 42 लोगों के खिलाफ कोविड 19 के नियमों का उल्लंघन करने की एफआईआर दर्ज की है। जानकारी के मुताबिक ये सभी हाल ही में हुए मंत्रिपरिषद विस्तार में पंकजा मुंडे की बहन सांसद प्रीतम मुंडे को जगह नहीं मिलने के बाद पंकजा मुंडे का समर्थन करने पहुँचे थे। Mumbai पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि इनमें से ज्यादातर ने मास्क नहीं पहना था और नियम तोड़ते हुए लगातार नारेबाजी कर रहे थे। कुछ अलग करने की चाह में कई बार लोग नियम कानून को ताक पर रख देते हैं। ऐसा ही एक मामला पुणे से सामने आया है, जहाँ एक दुल्हन एसयूवी के बोनट पर बैठकर शादी करने के लिए मंडप तक पहुँच गई। अपने घर से मंडप तक जाने के दौरान लड़की का वीडियो किसी ने कैमरे में कैद किया और सोशल मीडिया में डाल दिया। देर रात पुलिस ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए लड़की और उसके परिवार के कुछ सदस्यों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। नासिक में एक हिंदू लड़की और एक मुस्लिम लड़का अपनी मर्जी से शादी करना चाहते थे, इसलिए दोनों परिवारों की रजामंदी भी थी। लेकिन इस शादी का कार्ड वायरल होते ही आसपास के लोगों ने लव जिहाद की बात कर इस शादी का विरोध करना शुरू किया, जिसके बाद आखिरकार लड़की के परिवार को शादी रद्द करनी पड़ी। लड़की के परिवार वालों के अनुसार इसमें जबरन धर्म परिवर्तन का कोई मामला नहीं था और दोनों की शादी पहले ही स्थानीय अदालत में हो चुकी थी। लड़की के परिवार वाले अपनी बेटी को ससुराल भेजने से पहले 18 जुलाई को हिंदी, हिंदू रीति रिवाज से शादी करना चाहते थे। लड़की के पिता ने बताया कि उसकी बेटी रसिका शारीरिक रूप से दिव्यांग थी और ठीक ढंग का लड़का मिल नहीं पा रहे के कारण शादी में काफी दिक्कत आ रही थी। पिछले दिनों उसने अपने दोस्त आसिफ खान के साथ शादी करने की इच्छा जताई। दोनों परिवार एक दूसरे को पिछले कई सालों से जानते थे, इसलिए वो शादी के लिए राजी भी हो गए। अभिनेत्री दिया मिर्जा मां बन गई हैं। उन्होंने बेटे को जन्म देने की जानकारी सोशल मीडिया पर शेयर की है। दिया ने जानकारी दी है कि उन्होंने 14 मई को अपनी पहली संतान को जन्म दिया। दिया ने बेटे के नाम से भी पर्दा उठाया है और बताया है कि उसका नाम अव्यान आजाद रेखी है।
दिया ने सोशल मीडिया पर बेटे के जन्म से जुड़ी लंबी चौड़ी पोस्ट भी शेयर की। उन्होंने बताया कि उनका बेटा प्री मेच्योर बेबी है, जिसका जन्म दो महीने पहले हुआ था और तब से वो अस्पताल के नियोनेटल आईसीयू में एडमिट है। दिया मिर्जा ने बताया कि प्रेगनेंसी में कुछ कॉम्प्लिकेशन आने और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण बच्चे की जान खतरे में पड़ गई थी, लेकिन वक्त पर डॉक्टर्स की सूझबूझ के कारण इमरजेंसी सी सेक्शन से बेबी का जन्म हुआ। आमिर खान प्रोडक्शंस ने इन दावों को खारिज कर दिया है कि लाल सिंह चड्ढा शूटिंग टीम ने लद्दाख में एक शूटिंग लोकेशन को प्रदूषित किया था और उस जगह को गंदा छोड़ा था। आमिर खान की टीम ने लोकेशन को गंदा छोड़ने के आरोपों से इनकार करते हुए एक स्पष्टीकरण जारी किया है। प्रोडक्शन टीम ने कहा है कि उनके लिए जिस किसी की भी ये चिंता हो सकती थी, एक कंपनी के रूप में हम अपने शूटिंग लोकेशंस में और उसके आसपास सफाई के लिए सख्त प्रोटोकॉल का पालन करते हैं। हमारे पास एक टीम है जो ये सुनिश्चित करती है कि लोकेशन को हर वक्त कचरा मुक्त रखा जाए। दिन के आखिर में पूरी लोकेशन की जांच होती है। पूरे शेड्यूल के आखिर में हम ये सुनिश्चित करते हैं कि जब हम किसी जगह को छोड़ रहे हैं तो हम उससे कहीं ज्यादा साफ सुथरा करके छोड़ें। Mumbai में अक्षय कुमार की फिल्म सूर्यवंशी पिछले कई महीनों से रिलीज के लिए अटकी पड़ी है। वजह है थिएटर का ना खुलना। लॉकडाउन की वजह से देश के कई शहरों में अब भी थिएटर्स नहीं खुले हैं, जिसकी वजह से फिल्म मेकर रोहित शेट्टी इस फिल्म की रिलीज को टाल रहे हैं। हाल ही में रोहित ने बताया कि सभी की तरह वो भी सूर्यवंशी के रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। सूर्यवंशी की रिलीज पर रोहित ने कहा कि बतौर प्रोड्यूसर फाइनेंसर मैं अब इस फिल्म को मेंटली होल्ड कर रखा हूं। सच कहूं तो एक इंसानियत के तौर पर मैं इस फिल्म को होल्ड कर रहा हूं, क्योंकि मुझे भी नहीं समझ में आ रहा कि इस वक्त क्या डिसीजन लेना चाहिए। लातूर के उदगीर शहर में पांच सौ रुपए के कई नोट एक नाले में बहते मिले। सूचना मिलने के बाद पुलिस ने मौके का जायजा लिया। नालियों से बहने वाले 500 के नोट फटे हुए पाए गए हैं और कुछ अच्छी स्थिति में थे। नोट की पुष्टि के बाद ये पता चला कि नोट असली हैं। पुलिस मामले की अब जांच कर रही है। तो इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही।